हर्याना के भीवानी जिले के लोहारू में दो लोगों के जली हुई पिलेरो काड़ी में कंकाल मिले थे इस मामले में राइश्तान पुलिस ने एकारूपी को ग्रपतार कर लिया है वहीं राइश्तान सरकार त्वारा पिडित परिवार को 15-15 लाक रुपे राइश्तान की मंत्री जायदा खान द्वारा 5-5 लाक रुपे पिडित परिवार को आर्थिक मदद देने की घोशना की है मंत्री जायदा खान ने 35 वर्षिय मरहूम जुनेत और 28 वर्षिय मरहूम नासिर की हत्या की निंदा की है गाटमी का गाउं हारेना सीमा के पास है जुनेत के चचे भाई इसमाईल ने पुदवार को बरतपुर के गोपालगर थाने में दोनों के आफरन और मारपीट का मामला दर्ज कराया था जिसमें अब हात्या का आरोग चुड़ गया है जुनेत और नासीर तोनों के सब रात गाटमी का गाउं पहुँचे गाउं ही नहीं बलकि पूरे मिवात में गम का माहौल है दोनों भाईयों को बेलरो सहत जिन्दा जला दिया गया था और दोनों के कंकाल भीवानी के लोहारू के बारवास गाउं में मिले जुनेत और नासीर को भरतपुर के पूरू का हारियाना में दोनों को जिन्दा जलानी से पहले पीटा गया था अब बच्चों की जो परहाई है वो रेजिजेंशी स्कूल में फ्री का गाउन लोग थे जो अब भीवाने वाले थे आप उन जन्यत होएं क्या एक चैनित हुएं एक चैनित हुएं ना एफायर भी दर्ज भी और पुलिस अपनी कारवाई कर देंग अब वहां है को तो पहले तो यह था कि जो मुझरिब हैं उनको सजा मिले अब उन्होंने वोई है कि गिरफतार कर ग अब बताती है जिसको अरेस्ट की अरेस्ट की अरेस्ट की अरेस्ट की अरेस्ट की सॉटवट हो गया गया ज़िसक अब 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 अबभी सॉट आउट हो गया गया यह कुछ आश है अभी मतला है। सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद ही हम अपने अपने अधरनी आशोग लहलाओ सहाब में पूरा यतीन है कि हो हमारे साथ दुन्याए करेंगे इसलिए हम लाशोग को रखके कोई सौधा नहीं करें लाशोग में राजनीती करेंगे मैंने लेक और मामनों ने लखी है कि इस तरह कि जो गटना है बार बार होती है उनकर लगाम लगान करेंगे नहीं करेंगे